दोस्तों इस वीडियो के बाद हम से जानने की कोशिश करेंगे कि Auditor in CAG की जॉब प्रफाइल क्या है और भी धेर सारी चीज़ें जैसे सब कुछ मैं इस वीडियो में आपसे डिसकस करने वाला हूं नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है तेज प्रताब स्वागत करता हूं आपका फुल स्कूर के इस चैनल पे तो सबसे पहले मैं आपसे डिसकस करूंगा अबाउट ऑडिटर इन मतलब थोड़ा बहुत जानेंगे ऑडिटर इन के बारे में जो ऑडिटर की पोस्ट है इसके बाद आपसे डिटेल जॉब प्रोफाइल डिसकस करूंगा अलग अलग सेक्शन में जब आपकी पोस्टिंग होती है तो आपको अलग-अलग किस प्रकार के काम करने पड़ सकते हैं इसके बाद मैं आपसे प्रमोशन्स आस्पेक्ट डिसकस करूंगा और ट्रांसफर पॉलिस्टी सी एजी ऑडिटर की डिसकस करूंगा इसके बाद सेलरी की बात करूंगा मैं कि अलग-अलग शेहरों में जैसे की जो बड़े शेहर उनमें आपकी सेलरी कितनी आएगी औ आपसे अगर आप सीविल सर्विस की तयारी कर रहे हैं या किसी और एक्जाम की तयारी कर रहे है तो यह जाब आपके कितनी सूटेबल रहेगी उसको भी समझने की कोशिश करेंगे तो आई चलिए स्टार्ट करते हैं लेकिन स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूँ को ग्रेजुएशन था राइट साइंस स्क्रीम होनी चाहिए आपकी तो उसके लिए अहां वी है वेकंसी फॉर रियली गुड जॉब ऑफर फॉर यू बस एक दो चीजें आपको ध्यान रखनी है एक यह क्या पास लैप्टॉप होना चाहिए ठीक राइट यह चीज आपको एक ध्यान रखनी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखता है फॉर्म का उससे आफ फिलप कर दें और वी विल कॉंटेक्ट तो यू राइट विल कॉंटेक्ट यू चलिए आगे चलते हैं समझते हैं ऑडिटर की जॉब प्रोफाइल तो लेवल फाइफ की जॉब है दिवाइड़ थी लेकिन सेवन सीपी सी ने वह सारी ग्रेट पे वाले कॉंसेट को खतम कर दिया अब लेवल्स में जॉब को डिवाइट किया है और उसी लेवल के अनुसार ही एक सेंट्रल गॉर्मेंट इंप्लॉई की सेलरी कैलकुलेट की जाती तो उसको हम समझेंगे अ よ को मेन ऑफिस है वो लक्रणंव में न होके यूपी के जो अगर आप और उठीटर यूपी में बंदते हैं तो आपको मैक्सिमंग चां설ौल में आप्पो स्तिंग मिलेगी है चोटा से एक और लको में बھی यहीं कि स्ट्रेंफ बात करूं मद्ध्रदेश की तो आपको भौपाल में में आफिस मिलता है लेकिन ग्वालियर में भी एक चोटा सा ओफिस है तो ग्वालियर के लिए हमेशा जारा डिमांड रहेगी क्योंकि आसपास के लोग ग्वालियर आना चाहेंगे तो एक तो चीज तह है कि अगर आप र दो आफिसेज मिलते हैं तो यह कह सकते हैं आपकी स्टेट के अंदर तो आप एक बार पोस्टेड हो गए राजधानी में तो वहां से ट्रांसपर का कोई गुंजाई नहीं है लेकिन आउट ऑफिस ट्रांसपर पे अभी थोड़ी देर में बात करूंगा आपसे इसके और ट करने का जाके अलग-अलग गौवश्मेंट डिपार्टमेंट्स का तो बैसिकली अगर मैं बोलूं कि आपको गौवश्मेंट के चांसेश कम मिलेंगे रीज़न वहां पे अरिकतर अस्टिस्टन्ट ऑॉडिट ऑफिसर जाते हैं सीर ऑउडिट ऑफिसर जाते हैं और जो मतलब जो senior auditor को भी चांस दिया जाता है auditor कम ही जाते हैं लेकिन यहां पे कभी कभी यह कोई रूल नहीं है कि आप बिलकुल नहीं जाएंगे आपके स्टेट चीफ चाहें तो वो कह सकते हैं कि जाने चाहिए क्योंकि उन्हें भी हमें ट्रेन करना है हमें फ्यूचर वर्कपॉर्स बनानी है कई स्टेट में ऐसा हुआ भी है तो आपको भेजा जा सकता है लेकिन उससे पहले आपसे विलिंगनेस मांग ली जाती है क्योंकि auditors की संक्या बहुत जादा रहती है तो देख ल बहेंगे अच्छा आप प्रोफाइल पर आते हैं जोब प्रोफाइल देखे डिपेंड करता है सेक्षन टू सेक्षन किस सेक्षन में आप पोस्टेड हैं तो मैं इतने जादा सेक्षन होते हैं एक आफिस में कि पूरी लाइफ भी जाती है एक एंप्लॉई की लेकिन वो सबसे पहले आप से बात करूंगा जिसको हम एड्रिस्टेटिव सेक्षन के नाम से भी जानते हैं यह सेक्षन जो है यह सारी चीजें करता है ज्वाइनिंग ट्रांसफर्स वग्यारा मतलब आपके घर जो ज्वाइनिंग लेटर आता है वह एड्मिन सेक्षन ही आपको पायर अथोरिटीज जो अपॉइंटिंग अथोरिटीज बगरा है या जो डिसाइडिंग अ कर देता है कोई दूसरा सेक्षन अलॉट कर दिया जाएगा जनरली तो यह आपकी ज्वाइनिंग देखता है अगर आपका मालीज इंटर्नल ट्रांसफर होता है ओफिस के अंदर तो deputation यह होता है basically मान लीजिए कि एक दिल्ली में office है फिए जी का और एक आप बैठे हुए है मान लीजिए कि आप इलहाबाद या पटना या आप बैठे हुए है धराबाद तो अब यह जो office है दिल्ली वाला इसे मान लीजिए कुछ staff कम है इसके पास कुछ auditors इसे चहिए तो यह निकालता है एक letter circulate करता है सभी state offices को और कहता है जी हमें auditors की requirement है आप अपने हां से कुछ auditors भेज सकते हैं क्या तो जो यह आपके हां notice board पर लगा रही है जाता है जी deputation पर requirement है दिल्ली office को ठीक और फिर आपसे willingness मांगी जाती है और कुछ लोग दिल्ली चले आते हैं यह सिर्फ दिल्ली की बात नहीं है अलग अलग दूसरे departments भी या सिर्फ यह जी की पत नहीं है दूसरे विभाग भी जैसे माली जे इस्ट्रो है डी रडी यो है या कोई भी अन्य विभाग वो कह सकता है जी हमें हमारे यहां accounts के professionals की रिक्पार्मेंट है यह यह conditions वो फुल्फिल कर रहे हों तो आप हमें उनको कौन कप्रीट करेगा एड्मिन सेक्शन इसमें इंवाल रहेगा इसके लावा रिटार्मेंट के टाइम या फिर अगर कोई डिस्प्लिनरी प्रोसीडिंग चल रही हो किसी के किलाव तो जो फाइनल चीजे होते हैं उसमें भी एक एड्मिन सेक्शन का काफी इंपॉर्टेंट रोल रहता है हम कह सकते हैं कि से हमारा बार बार पाला पड़ता होता है लेकिन यहां हमेशा चुस्त और दुरुस्त लोगों को ही नियुक्त किया जाता है जो की काम को सही समय पे complete कर सकें और जिनको काम करने में मतलब कोई आलस ना हो ऐसे लोगों को ही दिया जाता है powerful है लेकिन responsibilities भी बड़ी लेके आता है ये ये section लगातार higher authorities से interact करता है आपके जो state chief होंगे उन से उनके नीचे जो मातहत लोग हैं उनसे भी interact करता है तो obviously एक ऐसा section है जो बहुत important section है office का आधार स्तंभाब कह सकते हैं वैसे तो सभी section important है लेकिन ये section काफी importance रखता है इसके बाद जो अगले section से आपका पालब पड़ेगा वह बिल section यहां पर आपकी salary बनाई जाती है medical claims कोई बीमार पड़ा कुछ ऐसा medical claims वगरा ये लोग settle करते हैं या फिर आपको सरकार अपने जहां भी आप पोस्टेड़े वहां से अपने home state home town तक आने के लिए LTC का provision देती है जिसका खर्चा सरकार वहन करती है कभी कभी जैसे आप अंडमान निकोबार वग्यरा भी कुछ लोग घूमने जाते हैं तो उसकी जो बिल होते हैं वह रिंबर्स कराने का आपका पूरा काम बिल section का है यहीं पर आप कराते हैं अच्छा admin section हो या बिल section हो यहाँ पे भी bulk में admin में बलक में auditors की posting रहती है बिल section में भी auditors की posting रहती है obviously आप यहाँ पे double AO या senior AO के नीचे काम कर रहे होंगे इसके बार welfare section एक बड़ा important section है जब आप जाएंगे पहली बार join करेंगे तो जो आपका ID card बनेगा वो welfare section बनाता है साथ में आप quarter अगर लेना चाहते हैं सरकारी आवास इसकी भी सारी formalities आप welfare section के साथ complete करते हैं आपकी office में कोई training हो रही है माली जे जनरल management training या कुछ auditing की training चल रही है office के अंदर उसमें यह जो welfare section है यह involved रहता है इसी के देख देख में उस सारी training complete कराई जाती है इसके अला पड़ा तो office किल सकता है तो इस section में भी जो employees होंगे काफी चुस्त दुरुस्त और तेज आदमी लोग रखे जाते हैं आप देख सकते हैं बिल section जिससे लगातार आप इंट्रेक्ट करेंगे welfare section से आपको इंट्रेक्ट करना पड़ेगा एडविन section से लेकिन यहां पे उन्ह सारे section हैं जैसे e and rsa होगा economic and revenue यह basically audit बगरा देखता है ठीक है इसके बाद आपको मिलेगा local audit body का section और भी तमाम sections मिलेंगे यह directly audit में involved रहते हैं तो यहां पे जिन auditors की posting होगी वो जो audit report जो लोग field में गए हैं डबल यो सीनियर यो या senior auditors auditors उन्होंने submit किया उसको compile करना उस है क्या नहीं उन सारी चीजों में आप involved रहते हैं इसके बाद एक section होता है financial audit wing का अगर आपने यह section join किया है आपको इसमें मतलब opportunity मिली है तो आपको basically जितनी भी audit जो complete हो जाती है आपके जो भी मतलब अधिकारी गड़ है उन्होंने उसको approve कर दिया कि भई यह जो audit यह जो ह हमें क्या करना है हमें अपनी report में च्छापना है तो किताबें तयार होती है वह faw के अंदर तयार होती है एक report section भी आपको मिलेगा faw reports में वगरा में भी involved रहता है और जब यह किताब चप जाती है तो यही किताब आपके रखी जाती है कहां पर आपके governor को present की जाती है जो रखते हैं फिर आगे ठीक तो यह बात हो गई थोड़ी सी इसके बाद मैं बात करूं तो दो और important sections आपको मिलेंगे डीएजी secretariat डीएजी मतलब deputy accountant general यह जनरली आई एंड एस से आते हैं UPSC के तुरू तो एक आपके powerful post होती है और कुछ low promoted जो की rare है वो भी इस post पे पहुंसते हैं तो यहां पे इनका एक पूरा secretariat होता है और उसमें भी आपकी posting हो सकती है वहां पे आपको अलग अलग तरीके का करना पड़ेगा यहां पे लेट होने का मतलब बहुत दिक्तत हो सकती है क्यों कि आप दियेजी के अंडर में होते हैं तो आपको बड़ा ही ध्यान से जॉप करनी होती है इसके बलावा एज का सच यह एजि का सचवाला और एजि जनरली या पी एजी स्टेट का चीफ होता है तो इस्टेट का चीफ मतलब س्टेट का जो सचवाला एज बड़े ख सचवाला है वो कनेक्ट होता है स्टेजी ऑफिस डेली से तो यह सारे मतलब बाधान परदाव जो है सारी चीजें administrative इनके देखरेख में की जाते हैं तो यहां पे भी आपकी posting हो सकती है यह बड़े crucial wing है यहां पे गलतियों की कोई गुंजाईश आपको नहीं रहेगी इसके अलावा promotion की बात करते हैं आईए promotion की बात करों तो auditor से senior auditor आप एक छोटा सा auditor का confirmatory exam होता है आपने अब senior auditor बन गए आप और आप बहुत ही आलस में हैं कि मुझे तो assistant audit officer नहीं बनना है मुझे audit पे बिल्कुल भी नहीं जाना तो आप फिर आप exam नहीं देते हैं एक exam होता है सेस का और आप पड़े रहते हैं आराम से नौकरी करते होते हैं time बित्ता है और बान में आपका supervisor का promotion आ जाता है और supervisor की जो ग्रेट पे है वह सेम है जो income tax inspector या आप देखते हैं पहले 4600 ग्रेट पे जो हुआ करती थी खैर अगर आपने एक्जाम क्लियर किया बिंग ऑडिटर या सीनियर ऑडिटर एस एक्जाम आप क्लियर करते हैं तो आपको assistant audit officer के लिए promote होने की opportunity फुल जात है तो इसके मैं यह कह सकता हूं कि अगर आपने एक्जाम क्लियर किया यह एक्जाम आप जब क्लियर कर लेंगे अगर मैं देखू एक time frame ideal time frame तो आप तीन चार साल में बड़े आराम से एक्जाम को चार साल में क्लियर कर सकते हैं और फिर आप अपने लिए opportunity खुल सकते हैं assistant audit officer post की जो directly gazetted post है इसके अलावा बात करूं तो assistant audit officer से senior audit officer का जो प्रमोशन आएगा वो time bound आएगा वो अपने अंतराल पे होगा उसके लिए कोई exam की कोई जरुवत नहीं है और इसके बाद अगला promotion जो है वो deputy accountant general यानि की DAG का होता है और DAG के level पे अधिकारी UPSC से भी आते हैं IA and AS के थुरू आते हैं Indian audit and account services के थुरू आते हैं तो यह जो अधिकारी होते हैं basically यहाँ पे इसलिए जो है promotions कम होते जाते हैं तो अगर कोई person है जो category से हैं आप SCST category से हैं तो आपके promotion के chances और आपने ठीक ठाक एज में join कर लिया है young age में तो आपके DAG बनने के भी chances रहते हैं जो की UPSC केडर हो जाता है फिर यहां पर all India liability create हो जाती है मतलब अब जैसे ही आप DAG बनेंगे all India transfer के लिए आप मतलब हो जाएंगे liable ठीक है तो इसके बाद transfer की बात करूं अगर मैं इंडिया लेवल पर transfer देखू जैसे आप एक state में posted हैं आपकी posting राजस्थान के जैपूर में है और आप बिलॉंग करते हर्याणा से आप चाहते मैं चन्री घड़ा जाओं तो वह समझ लीजिए कि लगभग लगभग next to impossible है विंग्स अलग अलग है विंग्स के हिसाफ से transfer भी है लेकिन auditor लेवल पे बहुत मुश्किल है और senior auditor लेवल पे आप double AO बनिए तो कुछ व पिंजाईश नहीं है ना के बराबर अगरा में डिफेंस में ट्रांसफर्स आपको मिल जाएंगे तो यह डिपेंड करता है विंग पे फिर भी आप मान के चलने की ट्रांसफर जो स्टेट आपको अलॉट हो गया वहीं आपको रहना है अब ट्रांसफर की ये बात हुई ले और वह आप आपके चंडी गड़ में और वह साथ मैं आना चाहता हूं जाना चाहता है जैपुर तो यह छेंजित कर सकते हैं थोड़ा सा mutual transfers के लिए apply कर सकते हैं उसके लिए भी धेर सारी criteria's हैं जिनको आपको fulfill करना होता है इसके बाद salary की बात करूंगा आप से अगर आप देखे group x cities में posted हैं जिसमें चिन्हित cities हैं नोटिफाइड हैं वो डेली मुंबई वगारा ठीक है group x cities तो यहां पे जो आपको salary ग्रॉस salary बनती है आपकी वो 42,104 रुपए यानि की 42,104 रुपीज अब देखेंगे जब group y की salary तो वो 37,000 38,000 के round रहेगी और group z cities में 36,000 के round तो यह salary में इतना difference क्यों है difference का एक कारण होता है house rent allowance यह चारे जो है group x cities में वो बहुत ज़्यादा आप देखेंगे सकते हैं 7,000 और group y में 46,000 और group z में 23,000 तो यह एक बहुत बड़ा role play करता है salary के difference में इसके अलावा भी transport allowance भी है वो भी थोड़ा सा role 1800 का अंतर लाता है तो यह आपको salary आप अपने salary पे एक detail वीडियो अलग से बनाऊंगा मैं इसके बाद work life balance की बात करते हैं तो खेर बहुत ही लेस एक्टिक जॉब आप कह सकते हैं moderate workload है लेकिन मैंने आप से धेर सारे sections की जानकारी discuss की उसमें अगर आपकी posting में हो जाती है एडमिन में हो जाती है बिल्स में हो जाती है तो आप समझ सकते हैं कि बिल्स में आपको salary जैसे आप crucial issues से deal करेंगे तो आप वहां पर लापरवाही बिल्कुल भी chance नहीं है तो वहां पर आपको बढ़िया से काम करना पड़ेगा तो एक workload रहेगा चीक है उसके लिए भी आपको तयार होना है यह नहीं है कि मतलब इस particular जॉब में कोई workload नहीं रहेगा या ऐसा किसी भी जॉब में न यह लगता कि इससे बहतर कोई जॉब होगी सीजियल में तो एक कम्टिटिव एग्जाम सोले डेफिनेटली अगर आपके नंबर आसपास है इसके तो आप इसको कर सकते हैं और अगर आपको यह मिल जा तो आपको एक अच्छी तयारी करने में आपको एक टाइम मिलेगा तय you thank you everyone I'm ending it thanks a lot have a nice day bye